सुप्रभात बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ होंगे और घर बैठे ऑनलाइन पढ़ाई का आनंद ले रहे होंगे। प्यारे बच्चों, संधि के पिछले भाग में आपने पढ़ा था कि संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि एवं विसर्ग संधि। और स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, जिनमें से आप दीर्घ संधि पढ़ चुके हैं। आज हम आप सबको स्वर संधि के भेद गुण संधि एवं वृद्धि संधि को पढ़ाएंगे। गुण संधि के नियम। यदि ह्रस्व या दीर्घ स्वर अ के बाद ह्रस्व या दीर्घ स्वर ई, उ और री आए तो दोनों के मिलने से क्रमशः ए, ओ और अर हो जाता है। उदाहरण जैसे सुरधन इंद्र सुरेंद्र, लंकाधन ईश लंकेश, वीरधन उचित वीरोचित, महाधन उत्सव महोत्सव, महाधन ऋषि महर्षि। बच्चों, सुरधन इंद्र में अ और ई मिलकर के ए हुआ है। लंकाधन ईश में आ और ई मिलकर ए हुआ है। वीरधन उचित में अ और उ मिलकर ओ हुआ है। महाधन उत्सव में आ और उ मिलकर ओ हुआ है। महाधन ऋषि में अ और री मिलकर अर हुआ है। अब वृद्धि संधि के नियम। यदि अ या आ के बाद ए या ऐ स्वर आता है तो दोनों मिलकर ऐ हो जाता है। इसी प्रकार यदि अ या आ के बाद ओ या औ स्वर आता है तो दोनों मिलकर औ हो जाता है। उदाहरण, सदाधन एव सदैव, मतधन ऐक मतैक्य, परमधन ओज परमौज, महाधन औषधि महौषधि। बच्चों, सदाधन एव में आ और ए मिलकर ऐ हुआ है और मतधन ऐक्य में अ और ऐ मिलकर ऐ हुआ है। परमधन ओज में अ और ओ मिलकर अ हुआ है। महाधन औषधि में आ और औ मिलकर अ हुआ है। प्यारे बच्चों, आज के पाठ में बस इतना ही। अब आप सबसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जिससे यह पता चलेगा कि आपने कितना सीखा। बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, महेंद्र शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। आपके ऑप्शंस हैं क महधन इंद्र, ख महाधन इंद्र, ग महेधन द्र, घ महिधन इंद्र। आपका सही उत्तर है महाधन इंद्र। आपका अगला प्रश्न है, सदैव शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। आपके ऑप्शंस हैं क सदाधन एव, ख सदधन एव, ग सदधन व, घ सधन दैव। आपका सही उत्तर है सदा धन एव। अब आपका अगला प्रश्न है, एक धन एक शब्द का सही संधि होगा। आपके ऑप्शंस हैं क एक एक, ख एक एक, ग एकाएक, घ उपर्युक्त सभी। आपका सही उत्तर है ग एकाएक। अब आपका अगला प्रश्न है, संधि के कितने भेद हैं? आपके ऑप्शंस हैं क दो, ख चार, ग पाँच, घ तीन। आपका सही उत्तर है घ तीन। प्रश्न अभ्यास, लघुत्तरीय प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, स्वर संधि किसे कहते हैं? प्रश्न नंबर दो, स्वर संधि के भेदों के नाम लिखिए। प्यारे बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर आपको दो से तीन पंक्तियों में लिखना है। आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं कल आपसे इसके अगले भाग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।